हमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में मैं राहूल दिवेदी आपका स्वागत करता हूं दोस्तों आज फिर आपके सामने आया हूं कुछ आज की ताजा टेक निउज लेके दोस्तों तो बिना देरी करे आईए शुरू करते हैं दोस्तों आज की पहली खबर रिएलमी 5 की तरब से अगर आप रिएल 2 लेना चाहते हैं तो आपको हर ट्यूजडेज को इसकी सेल फ्लिप कार्ट में मिल जाएगी दोस्तों बात करते हैं अगली खबर की जोकी है शायमी कारफ से जो की होगा 30W का Fast Charging बात करते हैं आज की अगली खबर की जो की आती है Honor की तरफ से दोस्तों Honor ने ये Confirm कर दिया है कि उनका आने वाला Phone Honor 30 जो होगा वो होगा Crane 990 चिपसेट के साथ और इसमें होगी 5G Connectivity Support दोस्तों बात करते हैं आज की अगली खबर की जो की आती है Honor की ही तरफ से दोस्तों Honor ने अपना एक नया एप लाउंच किया है जो की मदद करेगा पार्शली जिनको नहीं दिखता है इसमें आपको तीन मोड मिल जाएंगे पहला मोड होगा Text to Speech मोड दूसरा होगा Zoom In मोड तीसरा होगा Negative Image मोड दोस्तों इस एप का नाम है Pocket Vision दोस्तों बात करते हैं आज की अगली खबर की जो की है Amazon की तरफ से दोस्तों Amazon का Great Indian Festival जो है Sale वापस आ रही है आपको जो लेना है आप लिस्ट तयार रखो क्योंकि इसमें आपको बहुत सारे option और बहुत सारी बचत आपको ही हो जाएगी बात करते हैं अगली खबर की जो की आती है Samsung की तरफ से दोस्तों Samsung Galaxy A50S इंडिया में ऐसा expect किया जा रहा है कि launch हो सकता है 11 September को बात करते हैं आज की अगली खबर की जो की है Xiaomi की तरफ से दोस्तों Xiaomi Mi Mix 4 के कुछ specification लीक हुए है बात कर लेते हैं उन्हीं specification की इसमें आपको मिल जाएगा waterfall screen दोस्तों जो की होगा 90 Hz का बात करते हैं इस camera की तो इसमें pop-up mechanism camera होगा और 100 megapixel का primary camera होगा दोस्तों 40 watt की इसमें आपको fast charging मिल जाएगी बात करते हैं अगली खबर की जो की आती है Vivo की तरफ से दोस्तों Vivo V17 Pro में आपको एक नहीं दो नहीं तीन नहीं ना चार बलकि 6 camera मिलेंगे दो होगे selfie camera और 4 होगा पीछे quad camera setup दोस्तों बात करते हैं आज की अगली खबर की जो की है Realme की तरफ से दोस्तों Realme अपना 5G phone बहुत जल्दी लाने वाला है ये अब announce कर दिया है दोस्तों Realme ने जिसमें लगा होगा Qualcomm Snapdragon 7 Series का chipset दोस्तों बात करते हैं आज की अगली खबर की जो की है चंद्रयान से दोस्तों चंद्रयान 1 के जो डिरेक्टर साहब है उन्होंने ये बताया कि शायद ऐसा हो सकता है कि कुछ हमारे lander और जो उसके बीच में कुछ obstacle है जिसकी वज़े से हमें signal नहीं मिल पा रहे हैं या हमारा संपर्ग जो है वो lander के साथ नहीं हो पा रहा है दोस्तों मैं और आप यही प्रातना करते हैं कि कुछ चमतकार हो जाए और हमारा संपर्ग हो जाए दोस्तों lander के साथ बात करते हैं दोस्तों आज की आखरी खबर की और बहुत ही shocking खबर की दोस्तों दोस्तों चाइना में जो दुनिया का सबसे बड़ा telescope है उसने कुछ signal पकड़े हैं जो की काफी दूर आकाश गंगा से आए हैं दोस्तों ऐसा माना जा रहा है कि यह जो signal आए हैं यह 3 billion light years से अर्थ से इसकी दूरी है दोस्तों ऐसा कहा है Chinese एक agency है एन ए ओसी उसने तो दोस्तों कमेंट करके मुझे बताईए कि आप विश्वास करते हैं कि इस दुनिया में हमारे अलावा कोई और भी है aliens है या नहीं तो दोस्तों ताकत के साथ like करें comment करें और मेरा वीडियो शेयर करें दोस्तों आशा करता हूं मेरे वीडियो आपको पसंद आ रहे होंगे दोस्तों मैं ऐसी वीडियो लाता हूंगा अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबा दे करें और आप स्ब्सक्राइब करना झाल झाल